हेलो स्टूडेंट्स, अक्सर हम लोग जब किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं तो सबसे बेस्ट तरीका होता है कि हम उस एग्ज़ाम के रियल क्वेश्चन पेपर लगाएँ, उसके previous year question paper को सॉल्व करें। तो JEE Mains के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन papers हैं उनको लगाने के लिए स्टूडेंट्स अक्सर या तो किसी पब्लिकेशन की कोई बुक खरीदते हैं जो कि कॉस्टली आती है करीब 400 या 500 रुपीज़ की, या फिर लोग क्या करते हैं कि नेट से download करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, नेट में हम किसी वेबसाइट से download करने की जब हम कोशिश करते हैं तो मोस्टली क्या होता है कि हमें वहाँ पे वेबसाइट पे जाके रजिस्ट्रेशन करना होता है और जो वेबसाइट होती है कोई भी पर्टिकुलर वेबसाइट वो उसका एक लिंक भेजती है आपके मेल पे, तो ये काफ़ी कम्बरसम प्रोसीजर होता है। और या तो फिर अगर हम किसी पब्लिकेशन की बुक खरीद रहे हैं तो वो कॉस्टली है, फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड रुपीज़ अगर हमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के लिए देना होता है तो वो एक कॉस्टली अफेयर है। तो अगर हमें किसी एक ही जगह ये सारे के सारे जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं वो पीडीएफ फॉर्म में मिल जाए और हम उनको फ्रीली download कर लें बिना किसी हैसल के, तो उससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको यही बताने जा रहा हूँ चार इजी स्टेप्स में, four in four easy steps you can download all the previous year question papers from 2002 to 2020। 2020 के जनवरी सेशन तक के सारे क्वेश्चन पेपर आप एक ही जगह download कर सकते हैं। आपको देखिए करना क्या है, मैं पहला स्टेप बताने जा रहा हूं। Step number one is go to Google Play Store from your Android mobile phone and download the Puchoto app. जब आप गूगल प्ले स्टोर पे जाएंगे वहां पे आप सर्च बार में सर्च डालेंगे पूछो तो, P U C H O T O, तो आपको पूछो तो ऐप मिलेगी। मैंने नीचे एक इमेज डाली है, पूछो तो, when in doubt पूछो तो, पूछो तो आस्क it. तो ये जब आप डालेंगे, वैसे तो मैंने पूछो तो ऐप का लिंक भी दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, तो आप चाहें तो उस सीधे लिंक को क्लिक कर सकते हैं। तो आपको पूछो तो ऐप download करनी है, नंबर वन। नंबर टू, आप पूछो तो ऐप download करने के बाद आपको अपनी एग्जाम कैटेगरी चूज करनी है। ऑफकोर्स जब आप JEE Mains की बात कर रहे हैं तो आप बोर्ड प्लस इंजीनियरिंग वाले सेक्शन में जाएंगे। Board plus engineering, board plus JEE, जो इंजीनियरिंग वाला सेक्शन है वो वाला आप लोग चूज करेंगे। ये तो ऑब्वियस सा स्टेप था, तो ये स्टेप टू तो मुश्किल से दो सेकेंड का काम है। स्टेप नंबर थ्री, यहाँ पे आपको जो होम पेज मिलेगा उसमें आप देखेंगे बॉटम बार में home, courses, join batch, test series, resources. नीचे आपको बॉटम बार में रिसोर्सेज सेक्शन पे क्लिक करना है। ये भी एक सेकंड का काम है, आपको रिसोर्सेज में जाना है। रिसोर्सेज में जाने के बाद स्टेप नंबर फोर, आपको दो टाइप के रिसोर्सेज मिलेंगे। एक तो आपको मिलेंगे कुछ आर्टिकल्स, न्यूज आर्टिकल्स या ब्लॉग बोल सकते हैं। दूसरा आपको मिलेंगे पीडीएफ। तो आपको पीडीएफ पे जाना है। आपको किस पे जाना है? पीडीएफ। पीडीएफ पे जाएंगे तो आपको previous year question paper की जो इमेज है इस टाइप के आपको इमेज वाले कई सारे आपको पीडीएफ मिलेंगे।
तो यहाँ पे पीडीएफ में जब आप जाएंगे तो आपको puchoto ऐप में 2002 फ्रॉम 2002 टू 2020 और जो मल्टीपल सेशंस में हुए हैं, मल्टीपल डेज में जिन सालों में हुए हैं, उन सारे डेज वाइज आपको सारे पीडीएफ download पे मिल जाएंगे। Just click on the paper you want to download, it will automatically get downloaded in your mobile. ये थोड़ा सा टाइम लगेगा डिपेंडिंग अपॉन द नेट की स्पीड आपकी कैसी है, बट आपके मोबाइल में download हो जाएगा। 2002 से 2020 तक के सारे पेपर पड़े हुए हैं। और सबसे अच्छी बात, आपको फ्री रिसोर्सेस और भी मिलेंगे क्वेश्चन पेपर के सिवा। अगर आपको, आपको जैसे इरोडोव का सोल्यूशन चाहिए, इरोडोव की बुक चाहिए, तो ऐसे बहुत सारे और भी यहाँ पे रिसोर्सेस अवेलेबल हैं पीडीएफ फॉर्म में। तो, आ, मैं आशा करता हूँ स्टूडेंट्स ये आपको बहुत पसंद आया होगा और ये आपको सारे क्वेश्चन पेपर एक ही जगह मिल जाएंगे, फ्रीली मिल जाएंगे बिना किसी रजिस्ट्रेशन और हैसल के। बहुत ईजी सा प्रोसीजर है, 4 स्टेप का मैंने बताया, टाइम भी बहुत कम लगेगा, पैसा तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा और आपको और भी बहुत सारे रिसोर्सेज मिलेंगे। Thank you. और इसके बाद हम लोग जो है, मैं आशा करता हूँ कि आप ये ऐप download करके एक बार जरूर देखेंगे। Thank you.